हेलो दूस्तों कैसे हैं आप लोग और ये मुझे दही बनाना है मैंने न कर भी थोड़ा सा दही जमाया था लेकिन वो जमा नहीं तो अभी ठंड का मौसम हो गया है न थोड़ा सा दही जमने में प्रावब्लम होती है तो फिर मैंने उसमें थोड़ा और मतलब गरम दूद करके और मिक्स करके और इसको अंदर रखोंगे याजने जिससे क्लिए न बहार से हवा universal लगती है क्योंगि ठंडा है तो ठंडा हो जाता है तो फिर ये दही जमता नहीं है तो इसलिए मैंने इसके अंदर रख दिया जिससे क्या है ये थोड़ा थोड़ा गरम बना रहेगा तो फिर ये अच्छे से दही जम जाता है इन दुनों में थोड़ा से दही जमाने में वैसे तो अच्छे जम जाता है ल आज मैंने फिर उसमें क्योंकि फिर वो खराबी हो जाता एक दो दिन लगते बनने में तो फिर दूद ना वो कड़वा हो जाता फिर वो बिलकुल भी फैकना ही पड़ता और इतना महिंगा असकल दूद आता है कुछ कहने को नहीं तो फिर मैंने उसमें और थोड़ा दूद क काफी करम करके उसको अच्छे से उबाल कर जिससे क्या है कि सारा उचिस दही में बनाने वाले दूद में मिलाओंगे न तो वह थोड़ा सा गरम हो जाए तो उसी में मिक्स कर दिया था और उसको रख दिया है तो फिर अच्छे से जम जाएगा मतलब अंदर की अंदर रख जिसस को भार के हवा ना लगे तो बस और आसकल मौसम भी होने लगा है थंड हम लोगों के इधर भी थोड़ा थोड़ा सा ना सुबे जो धुन्द होते हैं वो होने लग गई है मतलब हर रोज थोड़ी थोड़ी करके थंड बढ़ने लग गया तो अभी मैं बरतन बगेरा धुलकर आई थे तो मेरे हाथ ना ऐसे थंडे से हो रहे थी तो मैं लेसन चील रही थी तो मेरा हाथ काम नहीं कर रहे थी तो वही मैं उसको रगड रही हूँ मतलब कप्डे से और थोड़ा सा उनको कर रही हूँ कि जिससे ना काम करना स्टार्ड करते हाथ मतलब ठंडा ही पानी और ठंड अब दो-चार दिन से होने लगे है बढ़ने लगे है क्योंकि दिसंबर का महना स्टार होने वाला है तो बस हो चुका है तो बस थोड़ी-थोड़ी होने लगी है सड़ी तो ये मैं लेसन चील रही हूँ और मुझे मतलब आज तड़का लगाना है सबजी तो मैंने सुबह बनाई थी मैं थियालो के तो स्कूल के लिए हो गई थी स्कूल का टिपल में पैक कर दिया था और थोड़ी बहुत बची थी तो हम लोगोंने नास्ते में सबी लोगोंने थोड़ी थोड़ी नास्ते में खाले तो अभी मुझे उन्टुफेयर के खाने की तयारी बनी है तो ये करी पत्ते हैं इधर लगे तो बहुत हैं लेकिन थोड़ा सा हटकी लगे हुए हैं तो बस वही में मैंने मंगाये थे तो डबे में करके और रख देए फ्रीज में ऐसे रख दो तो हरे ही बने रहते हैं मैं बुली भी थी इन्हें एक पेड लाके लेकर आओ तो मैं लगा लेती हैं यहाँ पर तो ये बुले के इधरी लगे हैं तो यह सरसो का साग और मैं इसी को तड़का लगाओंगी तो इसी का तड़का है जो मैंने तयार करके रख लिया है तो यह सर्सो का साग आया है आया क्या है और यह मैंने तल्टा है जो वो तयार करिया है और मैंने मतलब दो बार तो बना चुकी हूं सीजन का इस सीजन में साग और यह आया है है मेरे हस्वेन मांगा है कमदा बनाती है तो बहुत अच्छा बनाती है तो उन से मांगा है मतलब मांग मांग कर खाते हैं क्या बतू करते हैं ने जो भुषुर्क होते हैं उनके हाट में स्वाथ अलग ही होता है उन्हें जादा हम लोग क्या करते हैं बनाते तो हैं लेकिन अच्छे तरीका से नहीं बना पाते हैं जैसे वो लोग बनाते हैं हम लोगों को जल्दी-जल्दी होती है तो हम कुकर में बना लेते हैं और बैसे भी बताओ चूला-बूला है ही मेरे चूले टूले बनाते हैं फिर मिक्टी चूले को बनाता है इसलिए यह साग और स्वास कॉछ नहीं तो ये मेरे हस्बन ने मांगा है उनसे, उन्हें बोला था, मतलब साल में, जब साल का सीजन आता है, तब वो दो-तीन बार उनसे मांग कर ही खा दे हैं, बहुत अच्छा होता है, बैसे हम लोग तो पंजाबी नहीं हैं, तो बनाते हैं, और अच्छा भी लगता है जो हम बनात बनाते हैं जो मिट्टी की घड़े में बनाते हैं उसका स्वार बहुत अलग होता है मतलब उनका देशी तरीका होता है बनाने का और हम लोगों के पास चूला चाला है मतलब लक्री गाले जलाने के और जगे भी नहीं है ऐसी जहां बैठकर मतलब लक्रियों का इंतजाम तो हो एक सब्सक्राइब में आज मैं आ यह आ गया है तो इसको ही तर्का लगाने जा रहे हो और इसके साथ बना हमाने मकी की रूटी क्योद्टी साथ के साथ मकी की रूटी ही famous है तही है नहीं लस्टी बनाने के लिए नहीं लस्टी बहुत अच्छी लगते हैं जब बेए खाव तो अभी तो मैं इसमें तर्का लगा लगा जोती हूं तो मैंने इसमें हीम, जीरा और सर्सो के दाधे जो होते हैं तर्के वाली जो सर्सो आती हैं तो वो डाल दी है काफी अच्छल स्थयो लाल करने रहें हैं तो थोड़ा शायी । कौसिते पूर में इसम्पल करें देखिकी को निकार लाले हैं क्योंकि मुजे क्याकी भूह रहेज।्षार्ट मपला ब्लाल जो राधे के साथ में पयास को फ्राइभ करो ना तो यह वाली कुस्पू क्या होती जो लेसन की खुस्पू होती ना द जाते यह तो इसलिए मैंने थोड़ा सा लेसन और हुप जीarthi woala तरका है जो वह तो उसमें लैसन और हीम जीरा लैसन और लाल मिर्च का ही डाल कर फ्राई करते हैं तमादर बग्यारा प्यास बग्यारा नहीं डालते हैं तो बस यह मैंने डाल दिया उपड़ से और इसमें यह लैसन की कुस्पू साग में इस्ट्रोग नहीं आएगी तो जिससे काफी अच्छा लगीगा खानी में तो यह साग में तरका लग्या है और अभी मुझे बनानी है रोटी बनाओंगी मक्य की चाब रोटिया बनानी है तो यह मैंने बनाई है सिर्फ चार रोटिया ही मक्य की सरसो के साग के साथ और बैसे इन दिनों में मक्य की रोटिया मतलब रोटिय वगएर चांज हो जाए तो अच्छी ही लगती है बारो मैंने एक ही रोटी खाओ तो वह भी नहीं स्वार लगती तो बस और यह मेरे हस्बेन ने मांग मंगाया है साग मक्य की मक्य काटा तो काफी टाइम लेके पहल नहीं ही बोल देते हैं उनको कि अगर तुम्हारे ममी साग बनाए तो मुझे जरूर्द लाके देना तो बस यही हमारा अभी दुफैर का खाना है तो अभी था साम का टाइम तो मैंने बनाई थी चाए और बच्चों को खाना था उक्मा तो वही बनाया था थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा मतलब अभी क्या है मटर बगएरा चल गई है तो मटर बगएरा डाल के उक्मा बनाओ तो काफी अच्छा लगता है खाने में और मुमफली बगएरा के दाने हम लोगों के घर में किसी भी चीज में बहुत कम पसंद करते हैं पुहा बगएरा में भी नहीं खाते हैं साबुदना बगएरा में भी नहीं डालते हम लोग मुमफली के दाने मतलग सिंपल खाने में मुमफली को पसंद करते हैं पर किसी चीज में डाल कर बनाओ तो हम लोगों को पसंद नहीं है और उसकी जगह हम लोग मतर डाल लेते हैं मतर ज़्यादा पसंद आती है तो बस वही मटर डाल कर बनाया है उक्मा और अभी गरम है यह चीजे ना गरम ही खाने में अच्छी लगते हैं तो बस अभी यह साम का है नास्ता हम लोग जरूरी नहीं साम को डेली ही नास्ता बनाएं कभी कभी बना लेते हैं जब बचों को वलकी फलकी फूंक लगती है तो क्या है मक्की वक्की की रोटी बच्ची कम पसंद करते हैं बोलती हूँ खाने के लिए पर ये लोग मतलब आदी थोड़ी बहुत रोटी खाके देखते हैं तो टेस्ट की अंसवार खाते हैं बस थोड़ी बहुत खाते हैं नहीं खाते उतना तो अभी बनाया था उकमा तो वही हम हम लोग ये तो थे नहीं इनको पसंद भी नहीं है इन चीज ना इस टाइप की चीजे मेरी बेटी को इतनी पसंद है इतनी पसंद है मत पूछो कितने हैं वो सबसे जादा इन चीजों को पसंद करती है